Hello Kids, Welcome to the Basics आज हम जिस टॉपिक के बारे में बात करेंगे वो है Transparent, Translucent and Opaque Objects तो चलिए, स्टार्ट करते हैं Transparent Objects से Transparent Objects को शफाव अश्या भी कहा जाता है यह वो Objects होते हैं जिनके आरपार हमें बिल्कुल क्लियर नज़र आता है इसके बाद हमारे पास आते हैं Translucent Objects Translucent यानि नीज शफाव इनके आरपार हमें बिल्दला दिखाई देता है फिर आते हैं Opaque Objects Opaque यानि रेर शफाव फश्या इनके आरपार हमें बिल्कुल की दिखाई नहीं देता तो चलिए एक चोटा सा Experiment करते हैं यह हमारे पास एक कार्ड है इसको हम पहले रखेंगे Transparent Object के पीछे तो यह देखिए Transparent के दूसरी साइट पे आपको बिल्कुल ऐसा ही नजार आ रहा है जैसे इसके बगार था अब इसको हम रिप्लेस करेंगे Translucent Object के साथ यह हमारे पास एक शीट है और अगर आप देखें तो आपको इसके पीछी क्या धुल्दला नजार आ रहा है चलिए अब हम इसको देखते हैं ओपेग आपजेट इससाथ अगर हम यह वाला कार्ड इसके ऊपर रखेंगे तो हमने फिल्कुल भी दिखाई नहीं देखाई नहीं देखाई देखाई और में देखाई टो नहीं देखाई नहीं है